तो व्हाट्सअप गाइस कैसे आप सब लोग? Welcome back to another game play video of Minecraft और बड़े लंबे टाइम के बाद में लेके आ चुका हूँ Minecraft सर्वाइवल का एक नया एपिसोड तो चले भाई फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो आपको पता होगा भाई लास्ट एपिसोड में हमने ट्राई किया था अपने एंड को ट्रांसफॉर्म करने का। बट भाई मैं दुनिया का सबसे बड़ा गधा प्लेयर हूँ, मुझे समझ में नहीं आया। अगर मैं वहां पे टॉर्च लगाता तो भाई एंडरमैन स्पॉन नहीं होते और हम आराम से अपने एंड को ट्रांसफॉर्म कर पाते। बट भाई आज हम ट्रांसफॉर्म करने वाले अपने स्ट्रॉन्ग होल को। And sorry the background noise because बाहर बहुत सारे बर्ड्स आवाज कर रहे हैं, तो उसका तो मैं कुछ कर नहीं सकता। फिलहाल निकालते अपने सर्कल बॉक्स। हमें बहुत सारे ब्लॉक चाहिए और तो और बहुत सारे टीएनटी भी चाहिए। बट पहले देखते हैं अपने पास कितना सामान ऑलरेडी पड़ा है। टू एंड ये थ्री और ये फोर फाइव। भाई कितने सारे सल्कर बॉक्स पड़े मेरे पास, देख रहे हो भाई। तो ये दो और फिर ये तीन चार एंड ये पाँच और ये छः, अबे छः। फिलहाल तो देखते हैं अपने पास बहुत सारी वुड पड़ी है और ये ओट्स वगैरह काम में आएंगे। और फिर इसमें बहुत सारे स्टोन पड़े, ये भी काम में आएंगे। एंड ये तो खाली है भाई। फिलहाल चलते हैं अभी अपने एक गास्ट फार्म पे। बहुत सारी मतलब बहुत सारी टीएनटी चाहिए पहले, तो मुझे पता भी नहीं अपना गास्ट फार्म कहाँ है भाई, मैं भूल गया।
खत्म।
फिलहाल तो मेरे को पता नहीं भाई अपना गास्ट फार्म कहाँ पे, बट सबसे पहले हम चलते हैं अपने स्ट्रॉन्ग होल के पास और देखते हैं हमें कितना बड़ा एरिया बनाना है और कितनी सारी तैयारी करनी है, सारी प्लानिंग करते हैं। तो फटाफट से निकलते हैं अपने स्ट्रॉन्ग होल के पास। अबे उड़ जा भाई, अरे उठ जा यार। ओके चलो भाई। और मैंने अपने बटन्स भी हाइड कर दिए ताकि बहुत ही बढ़िया लुक आए। I hope आपको अच्छा लगा होगा। बाकी मुझे बताना कमेंट में कैसा लगा बटन हाइड करके। एंड भाई चलो फटाफट से निकलते स्ट्रॉन्ग होल के पास। और भाई वर्ल्ड जनरेट हो जाए यार, कुछ दिख भी नहीं रहा नीचे। ओके तो हम पहुंच चुके अपने स्ट्रॉन्ग होल के पास एंड फटाफट से मारते एक बहुत ही बढ़िया लैंडिंग। और भाई बहुत बड़ा एरिया क्लियर करना है, देख रहे हो भाई कितनी गंद मची पड़ी है आसपास। बाकी एक बार चलते फटाफट से अंदर। ऑल राइट, और भाई वेट वेट वेट, मैं क्या कर रहा हूँ भाई, लेटर पहन के अपनी वाटर बकेट पहले निकालते हैं। और मेरी वाटर बकेट कहाँ गई? अबे हट जा यार। ओके ये रही मेरी वाटर बकेट। एंड फिर अपनी एक्स और अपना ये फूड, चलो इतना काफी है। और चलते फटाफट से। तो सबसे पहले यहाँ पे एक ब्लॉक रखते और फिर यहाँ पे जाना है। एंड फिर ये होगा अपना सेंटर ब्लॉक, तो यहाँ से जाना है ऊपर। कोई ग्रेवल मत गिरना भाई, मेरे पास टॉर्च भी नहीं है। एंड ये वन टू थ्री एंड ये फोर। और भाई ये रहा हमारा centre. And look at this भाई, कितना सारा एरिया क्लियर करना है भाई। तो हमारे सेंटर से हर तरफ जाएंगे हम थर्टी थर्टी ब्लॉक और फिर बीच का सारा एरिया क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले ये अपना सेंटर और इस तरफ चलते थर्टी ब्लॉक, तो one two three four five six twenty four twenty five. और ये फर्नेस भाई कहाँ से आई? शायद से मैंने बहुत पहले लगाई थी। बाकी twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty nine और ये थर्टी। तो यहाँ से चलते हैं भाई one two three four five six seven eight and let's go. चलते हैं अभी। और ये क्या कर रहा हूँ मैं, नोबड़ा भाई, कितना नोबू में। बाकी चलते दूसरी तरफ थर्टी ब्लॉक जाना है और एक बहुत ही बढ़िया हम पहले बॉर्डर बनाएंगे, उसके बाद बीच का पूरा एरिया क्लियर करेंगे।
अरे भाई रुक जा, तुझे ही बुलाऊंगा बाद में क्लियर करने के लिए। अरे रुक जाओ भाई, कहाँ से आ रहे हो इतने सारे यार, जंगल में से निकल के आ रहे हो क्या? तो चलो भाई मैंने अपनी पूरी आउटलाइन कंप्लीट कर ली है, एक वहां पे, एक वहां पे और एक वहां पे। अभी सबसे पहले हम अपना बीकन लगाएंगे और बीच के सारे ट्री को हटाएंगे। Then let's go, please please. Okay चलो भाई मैं कितना प्रो भाई। ऑल राइट, तो अभी फटाफट से निकालते हैं अपना बीकन वन एंड ये टू थ्री एंड ये रहा अपना बीकन। चलो सिक्स सेवन एट और ये नाइन एंड ये डन और ये अपना बीकन। चलो डन। अभी निकालते हैं फटाफट से अपने आयरन, और मेरे पास पता नहीं भाई आयरन पड़ा होगा या नहीं, प्लीज यार। एंड ये रहा अपना तीन आयरन। चलो भाई अपना काम डन हो गया। फटाफट से लेते हैं अपनी हेस्ट। तो ये गया अपना आयरन और ये रही अपनी हेस्ट। चलो डन। अभी फटाफट से सारे ट्री को यहाँ से गायब करते और भाई बहुत सारा काम बाकी है दूसरा, तो फटाफट से लगते हैं भाई अपने काम पे। Let's go. तो चलो भाई अपनी क्लीनिंग का काम डन हो चुका है। अभी हमें चाहिए बहुत सारे टीएनटी ताकि ये पूरा एरिया हम क्लियर कर पाए, और उसके लिए चाहिए भाई बहुत सारी सैंड। तो सबसे पहले अपने सारे सल्कर बॉक्स कलेक्ट करते हैं और फिर निकलते भाई बहुत सारी सैंड कलेक्ट करने के लिए। आज तो भाई मैं एक डेजर्ट बायोम ढूंढ के रहूंगा। बाकी मेरी इन्वेंट्री भाई पूरी फुल हो चुकी है। एंड भाई फटाफट से निकलते एक डेजर्ट बायोम ढूंढने के लिए। मेरे को पता नहीं डेजर्ट बायोम कहाँ मिलेगी, बट ढूंढनी पड़ेगी भाई। बहुत सारी सैंड चाहिए, चार से पांच सल्कर बॉक्स भर के सैंड चाहिए। और यहाँ पे एक स्नो बायोम है, बट मुझे डेजर्ट बायोम चाहिए भाई। और ये क्या है भाई, ये ग्लिच है, आप देख रहे हो, मतलब लुक एट this, ये देखो एक ग्लिच क्या है भाई, लुक एट this. यहाँ पे ट्री देखो भाई, ये कैसा ग्लिच है भाई। मेरे ख्याल से भाई डेजर्ट बायोम यही कहीं आसपास होनी चाहिए भाई। ये कैसा ग्लिच आप देख रहे हो। बाकी चलते फटाफट से, मैं शायद से डेजर्ट बायोम के बहुत ही नजदीक हूँ। और उड़ जाए यार प्लीज। ओ भाई तो वो वाली ओशन बायोम यार बहुत ही ब्यूटीफुल दिखती है जो। ओ लुक एट this भाई, कितनी मस्त है ये बायोम। और सामने भाई डेजर्ट बायोम मिल चुकी है। ओ भाई लेट्स गो लेट्स गो. ओ भाई डेजर्ट बायोम मिल चुकी है हमको। मैं एक साल से भाई खेल रहा हूँ इसी वर्ल्ड में और आज मुझे मिली है डेजर्ट बायोम। ओ भाई साहब अनलिमिटेड सैंड लो। और मैं अपना बीकन भाई वहां पे रख के आया यार, बहुत सारे सैंड माइन करनी है और मैं अपना बीकन यार वहीं पे रख के आया। बट कोई बात नहीं, अभी सल्कर बॉक्स निकालते हैं फटाफट से और फटाफट से अपनी माइनिंग स्टार्ट करते हैं भाई। चार से पांच सल्कर बॉक्स भर के सैंड चाहिए और फाइनली यार डेजर्ट बायोम मिल चुकी है भाई।
A few moments later.
तो चलो भाई हमको चार सल्कर बॉक्स भर के सैंड मिल चुकी है। And look at the area भाई, और शॉवेल की हेल्थ देखो भाई, बहुत माइनिंग करी। बाकी भी निकलते फटाफट से। अभी हमें चाहिए पांच सल्कर बॉक्स भर के गन पाउडर, जो कि भाई लगभग इम्पॉसिबल है, बट कलेक्ट करना होगा। बाकी फिलहाल यहाँ से निकलते अभी अपने गास्ट पंप पे जाएंगे और बहुत सारा ए एफ के करेंगे और बहुत सारा गन पाउडर कलेक्ट करेंगे। बाकी मैं कहाँ से आया था, वेट मैं भूल गया भाई, मैं कहाँ से आया था मैं भूल गया। वेट वेट यार, मेरे ख्याल से मैं इस तरफ से आया था। कुछ दिख भी नहीं रहा भाई, अपना हाउस किधर गया। वेट यार, ओके वो रही अपनी स्टैचू, फटाफट से मारते एक बहुत ही बढ़िया लैंडिंग अपने फार्म पे। ओके गड़बड़ हो चुकी है, बट चलते हैं फटाफट से अंदर। एंड मेरे को चाहिए, कहाँ गया? ओके ये चाहिए अपने को। वेट भाई दूसरे आर्मर स्टैंड कहाँ गए? कुछ तो हुआ है यहाँ पे। बाकी अपना हेलमेट निकालते, गोल्ड का हमें जाना है नेदर में। आजा भाई। और ये पूरा टूट चुका है भाई यार, क्या ही चल रहा है। बाकी फटाफट अपना हेलमेट पहनते एंड वापस से रखते थे इसको। चल भाई, तो हम फटाफट से निकलते अपने गास्ट फार्म पे। हमें भाई चार से पाँच सलकर बॉक्स भर के गन पाउडर चाहिए भाई, बहुत टाइम लगने वाला है। बाकी अपना ghast farm one hundred and twenty one and six hundred के आसपास है भाई, बहुत दूर है। तो मेरे को जाना होगा कुछ इस तरफ। और भाई ये क्या है? और यहाँ से कूदना पड़ेगा क्या? वेट प्लीज प्लीज, ओ ओ भाई, ओ भाई वेट वेट वेट। चलो भाई फटाफट से निकलते यार, बहुत दूर अपना गास्ट फार्म है यार, मुझे एक शॉर्टकट बनाना होगा भाई। कितना दूर है अपना गास्ट फार्म। और फिर से मैं गिर जाता यहाँ पे यार, क्या कर रहा हूँ मैं भाई। और चलो भाई फाइनली हम पहुंच चुके हैं अपने गास्ट फार्म के पास। अभी मुझे मानिए बहुत ही बढ़िया लैंडिंग अपने एएफ के स्पॉट पे। तो पहनते अपना इलाइट्रा और बस एक बढ़िया लैंडिंग हो जाए प्लीज। चल भाई, अबे चल यार, मरवाएगा क्या? ओके एक बढ़िया सी लैंडिंग प्लीज प्लीज। अरे अरे wait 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 wait, okay लग जा लग जा लग जा। अरे नहीं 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 नहीं, ओ भाई वेट, मेरे पास रॉकेट बहुत, अरे अरे वेट, ओ भाई मैं क्या कर रहा हूँ यार। अरे वेट भाई स्केलेटन जी रुक जाओ, कहाँ से मार रहे हो? अबे रुक जा भाई, मार डालेगा मेरे को। वेट, मैंने इलाइट्रा पहना हुआ है। ओ भाई वेट वेट वेट, अबे चल भाई गधे। ओ भाई क्या कर रहे हैं वो, मेरे को मार देगा यार। चलो भाई निकलते हैं फटाफट से। इस बार लैंडिंग करनी है परफेक्ट, इस बार हो जाना प्लीज लैंडिंग परफेक्ट परफेक्ट। अरे यार थोड़ा रह गया भाई। तो चलो भाई अभी यहाँ पे थोड़ी देर ए एफ के करते हैं और फिर चलते हैं अपने ओवर वर्ल्ड में। और भाई बहुत सारी गास्ट को मारेंगे और बहुत सारा गन पाउडर मिलने वाला है। बाकी भाई बहुत सारा गन पाउडर चाहिए, चार से पाँच साल अगर बॉक्स भर के चाहिए तो बहुत देर तक यहाँ पे रुकना पड़ेगा। और पाँच मिनट का ए एफ के काफी अभी चलते हैं फटाफट से अपने ओवर वर्ल्ड में। और भाई बहुत सारी घास वहां पे आ चुकी होगी और वो सब आज गई भाई। बहुत सारा गन पाउडर चाहिए, लेट्स गो. ओके चलो, और यहाँ पे बारिश हो रही है और मेरे ख्याल से भाई रात हो चुकी है, एक बार सो के देखते चलो। तो गुड मॉर्निंग गाइस, बाकी फटाफट से अपना बेड कलेक्ट करते हैं सबसे पहले फटाफट से। और मेरे को जाना है इस तरफ एंड हम पहुंचने वाले पहुंचने वाले पहुंचने वाले। भाई कितना ऊपर है यार, अरे कितना ऊपर है भाई। ओके हम पहुंच चुके हैं अभी फटाफट से। यहाँ से हमें एंडरपल थ्रो करनी है। Three two, oh wait wait wait, अरे wait please complete please please please. Okay चलो अभी फटाफट से अपना लीवर ऑन करते हैं। और कितना लैग हो रहा है भाई, बहुत सारी गास्ट यहाँ पे आ चुकी है। एंड अपना लीवर ऑन करते, अरे रुक जा भाई। ओके ऑन ऑल, चलो भाई अभी देखते हैं अपना फार्म भाई कैसे वर्क करने वाला है। And look at the ghast भाई, कितनी सारी गास्ट अंदर दिख रही है आपको। लुक एट दिस भाई, बहुत सारा गन पाउडर आ रहा है भाई, आप देख रहे हो वो देखो भाई बहुत सारे गास्टियर एंड बहुत सारा गन पाउडर देख रहे हो भाई आप, आ रहा है। वो भाई क्या ही वर्क कर रहा है फार्म यार, लेट्स गो भाई।
तो चलो भाई फाइनली अपना ए एफ के डन हो चुका है और भाई ढेर सारा गन बटर मिल चुका है भाई। लुक एट दिस भाई कितना सारा है एंड इसमें भाई बहुत सारा मिल चुका है। तो फटाफट से क्राफ्ट करते हैं अपने टीएनटी और भाई चलते हैं तो निकालते हैं अपने ढेर सारी सैंड एंड अपना ये गन बटर निकालते हैं फटाफट से वन और ये टू थ्री फोर एंड ये फाइव एंड भाई ढेर सारे टीएनटी क्राफ्ट करते हैं भाई, बहुत सारे टीएनटी मिल जाएंगे। लेट्स गो। तो चलो भाई फिलहाल मैंने भाई इतने सारे टीएनटी क्राफ्ट कर लिए हैं और ये भी मेरे ख्याल से इनफ हो गए। बाकी फटाफट से निकलते और मेरे पास भाई रॉकेट्स भी नहीं है, थोड़े बहुत रॉकेट भी क्राफ्ट करने पड़ेंगे। बाकी चलो इसे कलेक्ट करते हैं एंड क्राफ्टिंग टेबल भी, प्लीज प्लीज प्लीज। और ओ भाई दो हार्ट, ओ भाई क्या कर रहा हूँ मैं, नो बड़ा भाई मेरे को अभी भी एमएलजी करनी नहीं आती। बाकी थोड़ी बहुत शुगर केन चाहिए और फिर रॉकेट क्राफ्ट करके निकलते। और हाई फ्रॉगी क्या चल रहा है भाई। चलो भाई थोड़ी बहुत शुगर केन कलेक्ट करते हैं। यहाँ पे शुगर केन कहाँ पे मिलेगी वो तो मुझे नहीं पता। और ये क्या है भाई। And finally we are back to our stronghold. तो फटाफट से मारते एक बहुत ही बढ़िया लैंडिंग, लेट्स गो। और भाई कोई नहीं, चलो फटाफट से बीकन पहले कलेक्ट करते और फिर भाई बहुत सारे धमाके इधर होने वाले हैं। लेट्स गो. ओके तो चलो भाई ये डन। अभी फटाफट से निकालते हैं अपने टीएनटी और ये रहे अपने टीएनटी। चलो और भाई मेरे पास भाई बहुत सारे टीएनटी पड़े एंड मेरी इन्वेंट्री यार पूरी फुल हो चुकी है भाई। कितना कचरा है भाई इन्वेंट्री में यार। बाकी फटाफट से अपना सल्कर बॉक्स कलेक्ट करते और चलते अपने सेंटर ब्लॉक पे। हम नीचे से पूरी माइनिंग करेंगे और फिर वहां पे लगाएंगे टीएनटी। चलते फटाफट से नीचे, बट ध्यान से यार मैं नीचे ना गिर जाऊं प्लीज। अगर मैं स्ट्रॉन्ग होल्ड में गया तो भाई वापस से पूरा चक्कर लगाना पड़ेगा यार। और यहाँ से टीएनटी लगाते लगाते वापस से ऊपर जाना है और हम पहुंच चुके एंड निकालते अपनी बो and three two one and let's go भाई। भागो यार, बहुत बड़ा धमाका होने वाला है भाई, भागो भागो। एंड भाई लुक एट दिस यार कितना बड़ा धमाका हो चुका है। और बाकी देखते हैं भाई कितना बड़ा गड्ढा। ओ भाई लुक एट दिस यार क्या गड्ढा हो चुका है भाई। टीएनटी ने अपना काम बहुत ही आसान कर दिया। बाकी बड़ा से भाई चलो बहुत सारे गड्ढे करते हैं और बहुत सारे धमाके करने हैं भाई। चलो एंड ये वन एंड ये टू और अपनी बो निकालते हैं एंड थ्री टू एंड वन। ओ भाई लेट्स गो। अरे भाग जा भाग जा भाई, बहुत बड़ा धमाका होने वाला है, भाग भाई। जस्ट लुक एट दिस भाई कितना बढ़िया अपना काम हो चुका है। बाकी फिलहाल बहुत ही गंदा लग रहा है बट डोंट वरी भाई बहुत ही मस्त लगने वाला है। तो बाकी चलते हैं यहाँ से फिर से नीचे और भाई फटाफट से लगाते हैं भाई ढेर सारे टीएनटी। तो भाई पूरे पांच स्टैक टीएनटी फोड़ने के बाद अपना एरिया भाई कुछ इस तरीके से लग रहा है भाई। लुक एट दिस भाई कितना गंदा हो चुका है। एंड ये था अपना एंड ट्रांसफॉर्मेशन। चलो भाई आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
कैसा लगा मेरा मजाक?
तो भाई मजाक की बात नहीं है यार, लुक एट दिस भाई कितना गंदा लग रहा है। बाकी निकालते अपने दूसरे टीएनटी और अपना कहाँ आगे कंटिन्यू करते हैं। और अपना टीएनटी मेरे ख्याल से कहाँ गए भाई, वेट ये रहे अपने टीएनटी।
एंड अभी अपने पास बहुत सारे पड़े, एक स्टैक, दो स्टैक, तीन स्टैक, चार और ये पाँच एंड ये छः, सात और ये आठ। तो चलो भाई अपने लिए पूरा इनफ एरिया भाई क्लियर हो चुका है। और लुक एट this भाई कितना गंदा लग रहा है। बाकी चलते फटाफट से नीचे, पहले मुझे पूरा एरिया क्लियर करना होगा ताकि मुझे समझ में आए कि भाई बनाना क्या है। भाई मुझे लिटरली नहीं पता भाई क्या बनाना है भाई, सच्ची बता रहा हूँ। एमएलजी ट्राई करते हैं, लेट्स गो प्लीज हो जाना। ओ ओ नहीं भाई बच गया मैं, क्या कर रहा हूँ मैं। तभी यहाँ पे एक डर्ट का एक ऐसा बिल्कुल बढ़िया प्लेटफॉर्म बनाते हैं ताकि मुझे भाई समझ में आए डेकोरेशन कैसे करना है। आप देख रहे हो नीचे कितना गंदा लग रहा है भाई, पूरी उबड़ खाबड़ जमीन है। तो यहाँ पे एक डर्ट का बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म बनाएंगे। तो चलो भाई फाइनली ये भी डन हो चुका है और एकदम बढ़िया लुक आ रही है भाई, लुक एट this. बाकी सारे पिलर यहाँ से हटाते हैं और ये पूरी आउटलाइन भी एकदम कंप्लीट करते हैं ताकि एकदम बढ़िया लुक आए। और फिर भाई समझ में आया कि, कि बनाना क्या है, तो फटाफट से भाई सारे पिलर को हटाते हैं और पूरी आउटलाइन भी कंप्लीट करते हैं। और भाई सच में यार बैंड बजने वाली है पूरा काम करते करते भाई। चलो भाई फिलहाल मैं अपने सारे टूल्स को रिपेयर करके आ चुका हूँ एंड अपना पूरा एरिया भी भाई क्लियर हो चुका है। लुक एट दिस. बाकी मारते एक फटाफट से बहुत ही बढ़िया लैंडिंग, लेट्स गो. एंड भाई अपने सारे शलकर बॉक्स मैंने यहाँ पे निकाल दिए और हर एक में भाई बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट सामान पड़ा है डेकोरेशन करने के लिए। तो सबसे पहले हम निकाल दे भाई ढेर सारे स्टोन या फिर स्टोन ब्रिक्स, बहुत सारे स्टोन ब्रिक्स चाहिए। तो ये रही अपने भाई ढेर सारे स्टोन। और अभी हम क्राफ्ट करते हैं भाई बहुत सारे स्टोन ब्रिक्स, भाई बहुत सारे स्टोन ब्रिक्स चाहिए, पूरी वॉल बनानी है स्टोन ब्रिक्स से जो कि बहुत ही बढ़िया लगने वाली है। बाकी फटाफट से क्राफ्ट करते हैं सारे के सारे स्टोन ब्रिक्स। अभी इसको मेरे को लगाना है इस वॉल पे, भाई बहुत ही बड़ी वॉल है तो कुछ ओके यहाँ से लगाएंगे। चलो डन। अभी चलते फटाफट से ऊपर और यहाँ से ऊपर की ओर पूरे स्टोन ब्रिक्स आएंगे और नीचे आएंगे अपने कोबल स्टोन जो कि बहुत ही बढ़िया लगने वाले हैं। बाकी पहले भाई अपने स्टोन ब्रिक्स लगा दे भाई, बहुत सारे स्टोन ब्रिक्स लगाने, लेट्स गो. चलो भाई अपनी स्टोन ब्रिक्स की वॉल एकदम बन के रेडी हो चुकी है एंड चल के देखते हैं भाई नीचे कितना बढ़िया लग रहा है। और भाई लुक एट दिस, बहुत ही बढ़िया लुक आ रही है भाई। और अभी मेरे को अपनी कोबल स्टोन स्टेयर्स को लेना है और उसको कुछ यहाँ पे लगाना है। आ, लग जा भाई वन टू थ्री फोर। और फिर उसके नीचे वाले ब्लॉक की पूरी लेयर को मुझे माइन करना है कुछ इस तरीके से। और फिर यहाँ पे लगाना है कोबल स्टोन जो कि बहुत ही बढ़िया लुक देने वाला है भाई। लुक एट दिस भाई, क्या ही लुक आ रही है। और बिल्कुल ऐसा काम भाई मुझे हर तरफ करना है। तो चलो भाई फटाफट से पूरा काम फिनिश कर दे भाई, बहुत सारा काम है यार। तो चलो भाई अपना ये काम भी Done and look at this भाई, क्या लुक आ रही है, वाओ भाई। बाकी अभी अपना मेन डेकोरेशन का काम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे एक नेदर पोर्टल, एकदम कस्टम वाला नेदर पोर्टल बनाएंगे। तो वो पोर्टल हम बनाएंगे कुछ इस तरफ, और उसके लिए चाहिए मुझे ऑब्सीडियन। तो वो हो गए नीचे, एक बार चेक करते हैं नीचे अपने ऑब्सीडियन। ओके वो रहे अपने ऑब्सीडियन, और नीचे भाई ज़ॉम्बी हो गए। वेट यार, चलते कोई बात नहीं, क्रीपर ना हो बस। और फटाफट से माइन करते अपने सारे के सारे ऑब्सीडियन। चौदह ऑब्सीडियन मिल चुके हैं और बाकी मेरे पास थोड़े बहुत पड़े, एक बार चेक करते हैं। मेरी एंडर चेस्ट में भाई थोड़े बहुत ऑब्सीडियन पड़े थे। एंड ओके ये रहे अपने पास दस ऑब्सीडियन मिल चुके हैं। बाकी मेरे को चाहिए बहुत सारे कोबल स्टोन और स्टोन जो कि मेरे पास नहीं पड़े। तो भाई चलते माइनिंग पे यार, निकालते अपने रॉकेट्स। ओके ये रहे अपने rockets and let's go three but cobblestone और स्टोन की माइनिंग करके आते हैं भाई। ये रहे बहुत सारे स्टोन, चलो भाई मारते हैं लैंडिंग और फटाफट से माइन करते हैं बहुत सारी कोबल स्टोन और स्टोन। एकदम कस्टम पोर्टल बनाने वाले, बहुत ही बढ़िया लुक आएगी उसकी। तो चलो भाई मैं अपने स्टोन और कोबल स्टोन कलेक्ट करके आ चुका हूँ। बाकी चलते फटाफट से नीचे, लेट्स गो एंड मारते एक बहुत ही बढ़िया लैंडिंग। चलो भाई तो अपना नेदर गेट यहाँ पे बनाते और ये पूरे स्टोन को यहाँ से पहले हटाना पड़ेगा भाई। एंड पीछे, ओ भाई पीछे क्या है, पूरा कबाड़ खाना। वेट ओ भाई, और मेरी इन्वेंट्री यार पूरी फुल हो चुकी है भाई। मेरी इन्वेंट्री या फिर कचरा पेटी है भाई, क्या है कुछ समझ नहीं आ रहा। बाकी चलो भाई कोई नहीं, इसको हटाना पड़ेगा और पीछे का पूरा ठीक भी करना पड़ेगा भाई, पूरा कबाड़ है पीछे तो। फिलहाल तो मैं भाई अपने ही बिल्ड की बैंड बजा रहा हूँ, बट इसका एंड रिजल्ट भाई बहुत ही बढ़िया आने वाला है। तो अपने ऑब्सीडियन यहाँ पे निकालते एंड यहाँ पे रखना एक टेम्पररी ब्लॉक एंड फिर one two three four and five, और फिर यहाँ पे एक और टेम्पररी ब्लॉक और फिर ऊपर चलते हैं एंड फिर वन टू थ्री फोर फाइव। अरे यार तो ये फाइव एंड ये सिक्स, और कहाँ घुसा दिया भाई। तो ये अपने एंड पोर्टल की फ्रेम बन चुकी है। बाकी अभी इसको डेकोरेट करते हैं तो उसके लिए चाहिए भाई बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉक्स अपने पास बहुत सारे पड़े होंगे, देखते हैं। ये रहे अपने एडिस्थेटिक, ओके यहाँ पे, एंड ये अपने डोराइट, एंड इतना काफ़ी है। बाकी चलते अपना क्राफ्टिंग टेबल भी कलेक्ट करते हैं भाई, उसकी भी ज़रूरत पड़ सकती है वहाँ पे।
Six months later.
तो गाइस अपना बहुत सारा काम डन हो चुका है और भाई बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो भाई दिल थाम के बैठना, मैं आपको दिखाता हूँ। Three two one and let's go. अरे अरे रुक जा, अरे रुक जा भाई, वेट यार, ये तो पूरा बर्बाद हो गया भाई, क्या कर रहा हूँ मैं। बाकी लुक एट this भाई, कितना मस्त लग रहा है। और फिर से मैं भिड़ गया भाई, मैं क्या कर रहा हूँ। बट लुक एट this भाई, कितना बढ़िया लग रहा है। सबसे पहले अपना एक कस्टम ट्री जिसमें मैंने लगाई अपनी ग्लोबेरी एंड ये वाइन्स और ये बहुत ही बढ़िया log. And look at the floor भाई, कितना मस्त टेक्सचर लग रहा है इसका। और सबसे पहले ये नेदर गेट आप देख लो भाई, कितना मस्त लग रहा है। मेरे को मस्त लग रहा है, बताना कमेंट में कैसा लग रहा है आपको। बाकी मैं चेंजेस भी कर दूंगा अगर लगा तो।
एंड ये भी देखो भाई कितना मस्त लग रहा है। और ये देखो भाई, अबे यार ज़ॉम्बी तू कहाँ से आ गया भाई। बाकी भाई ये भी मस्त लग रहा है तालाब। एंड लुक एट that, एक केव में से भाई बहुत ही बढ़िया झरना बह के आ रहा है। और यहाँ पे अपना एन्चेंटमेंट रूम, और मैं ऊपर आपको दिखाता हूँ भाई बहुत मेहनत लगी इसे बनाने में यार, लिटरली भाई मैं थक चुका हूँ भाई। बाकी ये देखो भाई कितना मस्त लग रहा है, ये टेक्सचर कितना जबरदस्त लगता है भाई डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉक्स का। एंड ये भी मस्त लग रहा है भाई। बाकी भी आधा काम तो बाकी वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे, because भाई मैं थक चुका हूँ भाई काम करते करते, और इसे बनाने में भाई बहुत ज़्यादा मेहनत लगी। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो भाई अभी की अभी यार सब्सक्राइब करो भाई, क्या कर रहे हो। बाकी आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।